नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। भोजपुरी में एक कहावत है, अबरा की लुगाई गांव भर की भौजाई। ऐसा ही कुछ हाल है अभी कांग्रेस का। आपको बता दें कि पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुआ, जिसमें चार राज्यों में कांग्रेस की करारी हार हो गई। उसके बाद कांग्रेस अपने पैर पीछे खींचती हुई नजर आई और इसके बाद से जो है जेडीयू और टीएमसी कांग्रेस पर बरस पड़े और अपने अपने नेताओं की सलाह लेने के लिए कांग्रेस को कहा। लेकिन अब कांग्रेस या जो ये इंडिया अलायंस बना है, ये किसकी बात मानेगा, आइए आपको बताएंगे इस वीडियो में। विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A को लीड करने वाली कांग्रेस को सहयोगी दल अब आंख दिखाने लगी है। विपक्षी एकता के सूत्रधार bihar के सीएम Nitish Kumar की पार्टी जेडीयू के नेताओं का कहना है कि अब कांग्रेस को Nitish Kumar की सलाह माननी चाहिए। गठबंधन में शामिल टीएमसी का कहना है कि कांग्रेस ने जमींदारी मानसिकता से पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव लड़कर देख लिया, अब उसे बंगाल की सीएम Mamata Banerjee की सलाह मानकर चलना चाहिए। कांग्रेस के सामने सबसे बड़ा संकट ये है कि वो किसकी सलाह माने। कांग्रेस ने विपक्षी गठबंधन यानी I.N.D.I.A की बैठक 19 दिसंबर को बुलाई है। इससे पहले पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणाम आते ही कांग्रेस ने आनन फानन में 6 दिसंबर को बैठक बुलाई थी। सीट बंटवारे को लेकर पहले से ही कांग्रेस से खार खाए समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने बैठक में जाने से मना कर दिया। Nitish Kumar और Mamata Banerjee ने भी अलग-अलग कारण बताकर बैठक में शामिल होने से इनकार कर दिया। अब कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने 19 दिसंबर को बैठक की तारीख बताई है। इस बार बैठक में जाने की बात तो सभी कर रहे हैं, लेकिन अभी सप्ताह भर का वक्त है। इस बीच कोई गड़बड़ नहीं हुई तो बैठक में Nitish Kumar और Mamata Banerjee का शामिल होना तो पक्का माना जा रहा है। इसलिए इनकी ही ओर से बात आई थी कि कोई भी बैठक हो तो हफ्ता 10 दिन पहले जानकारी दी जाए ताकि कोई उस समय अपना कार्यक्रम ना रखे। बता दें, जेडीयू के नेता और bihar सरकार में मंत्री विजय चौधरी का कहना है कि Nitish Kumar की गठबंधन का विश्वसनीय चेहरा है। Nitish Kumar की कोशिश का ही परिणाम है कि विपक्षी दल एकजुट हुए हैं और I.N.D.I.A अस्तित्व में आया है। तीन राज्यों में अकेले लड़कर कांग्रेस देख चुकी है कि एकला चलकर कोई फायदा नहीं होने वाला है। विधानसभा चुनाव का मैसेज यही है कि विपक्षी दलों को एकजुट होकर भाजपा का मुकाबला करना पड़ेगा। विजय चौधरी ने कांग्रेस को क्षेत्रीय दलों के प्रति लचीला रुख अपनाने की सलाह भी दे डाली है। एकजुट होकर ना लड़ने का सबसे अधिक नुकसान कांग्रेस को उठाना पड़ा। उन्होंने दावे के साथ कहा कि Nitish Kumar ही गठबंधन का विश्वसनीय चेहरा है।
जिस दिन चुनाव परिणाम आया उसी दिन जेडीयू के bihar प्रदेश महासचिव निखिल मंडल ने अपने एक्स पर लिखा कि अब I.N.D.I.A गठबंधन को Nitish Kumar के अनुसार चलना चाहिए। पिछले कुछ समय से कांग्रेस पांच राज्यों के चुनाव में व्यस्त रही, जिसकी वजह से इंडिया गठबंधन पर ध्यान नहीं दे पा रही थी और अब तो कांग्रेस चुनाव लड़ भी चुकी है और नतीजे भी सबके सामने हैं। Nitish Kumar इंडिया गठबंधन के सूत्रधार हैं और वही इस नैया को पार करा सकते हैं। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष, महासचिव और पूर्व मंत्री श्री भगवान सिंह कुशवाहा का कहना है कि तीन राज्यों में भाजपा को सीट जरूर अधिक मिली है, पर वोट कांग्रेस को अधिक मिला है। गठबंधन के नेताओं को अगर चुनाव प्रचार में उतार दिया गया होता तो दृश्य कुछ और अलग होता। उन्होंने भी Nitish Kumar के नेतृत्व में आने वाले लोकसभा का चुनाव लड़ने की सलाह दी है। तो ये कहावत है ना कि मरता क्या नहीं करता, तो जिस तरीके से कांग्रेस चार राज्य हार चुकी है उसके बाद कांग्रेस रिस्क लेना नहीं चाहती, तो ये भी वजह हो सकती है कि Nitish Kumar को इंडिया गठबंधन का जो है नेतृत्वकर्ता बना सकती है। आपकी इस वीडियो पर क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.